Hello friends, welcome back to my channel. आज हम ban collar, जिसको half collar भी बोलते हैं, वो लगाना सीखेंगे बहुत ही इजी तरीके से। जिनको कॉलर लगाना नहीं भी आता वो भी लगा सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ये मैंने बुकरम का एक पीस लिया है और ये पेस्टिंग वाली बुकरम है, इसको डबल करके रख लिया है। हमें यहाँ से साढ़े छः पे निशान लगाना है क्योंकि हमें तेरह इंच जो है तैयार कॉलर बनाना है। तो यहाँ पे हमने साढ़े छः पे निशान लगा लिया है। अभी यहाँ से हम गोलाई दे देंगे। तो हमने इसको गोल कर दिया है। इधर से भी हम शेप दे देंगे थोड़ी सी बिल्कुल। तो अभी मैं आपको ये बताती हूँ कि ये चौड़ाई कितनी है। ये है डेढ़ इंच यहाँ से, और यहाँ से डेढ़ इंच से सिर्फ एक पॉइंट ज़्यादा है। तो ये मैंने कपड़ा ले लिया है। अभी इस कपड़े को डबल करेंगे और इस कॉलर को इस तरह से रखेंगे और इसको प्रेस से पेस्ट करेंगे। तो ये पेस्ट करने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, मार्जिन रखते हुए हाफ इंच का, हम इस कपड़े को इस तरह से कट कर लेंगे। यहाँ से भी कट कर लेंगे, दूसरी तरफ से भी कट कर लेंगे। तो उसके बाद बिल्कुल हमें बुकरम की जड़ में सिलाई लगानी है। इस तरह से बुकरम के ऊपर नहीं चढ़ाना है, बिल्कुल उसके पास जड़ में सिलाई लगानी है। तो ये सिलाई हमने लगा ली है। अब हम इसको इस तरह से जो एक्स्ट्रा कपड़ा और ज़्यादा है कट करके यहाँ पे कट लगा देंगे थोड़ा सा, फिर हम इसको सीधा कर लेंगे। तो अच्छे से सीधा करने के बाद हम इसको प्रेस कर लेंगे। तो इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमने मार्जिन वाला कपड़ा रखा है उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक कच्ची सिलाई लगा देंगे। ऐसे अगर आप कॉलर लगाओगे तो बहुत इजी लग जाएगा। जिसको बिल्कुल कॉलर नहीं लगाना आता वो भी बहुत सफाई से कॉलर लगा सकता है। तो ये half collar है बैन, जो सर्दी में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए इसको हम इस तरह से अच्छे से सफाई के साथ फोल्ड करेंगे अंदर और कच्ची सिलाई एक लगा देंगे। तो ये हमने सिलाई लगा ली है। अभी हम कॉलर को फोल्ड करेंगे इस तरह से डबल।
डबल फोल्ड करने के बाद इसका जो सेंटर है, वहाँ पे हमें एक निशान लगाना है। तो ये निशान लग गया। अभी हमने जो हमारा कुर्ता है, उसके जो कंधे हैं, उनको जॉइंट कर लेना है। तो जब भी आप कॉलर लगाते हैं, उस कुर्ती के जब आप कंधे हैं, उनको जॉइंट करते हैं तो जिस तरफ़ आपको बाजू लगाना होता है, उस तरफ़ से आप हमेशा उसको जॉइंट करना स्टार्ट कीजिए गले की तरफ़, बाजू की साइड से गले की तरफ़। इसलिए क्योंकि उसका जो गले के अंदर का पार्ट है, जो मार्जिन है, वो सेम रहता है और बराबर आता है। तो इस तरह से हमने उसको जॉइंट करने के बाद डबल कर लिया, उसमें कट लगा लेंगे एक उसके सेंटर में, फिर हम कुर्ती को इस तरह से रख लेंगे। इस तरह से रखने के बाद हमें जो कॉलर हमने रेडी किया है उसको अंदर की तरफ़ रखेंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए अभी अगर सेंटर वाला निशान नहीं दिख रहा है तो आप अच्छे से यहाँ पे चौक से निशान भी बना सकते हैं। इस तरह से हम फोल्ड करेंगे जो सेंटर है और फिर कॉलर वाला जो सेंटर है उसको हमने मिलाना है और हाफ़ इंच का हमने जो कुर्ती वाला कपड़ा है उसको फोल्ड करना है और ध्यान रखिए जो कॉलर बाहर की तरफ़ है एक जैसा दिखना चाहिए। इस तरह से हमने अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगानी है, यहाँ पे डबल सिलाई कर देंगे। तो ये हमारा एक तरफ़ से लग गया है। अभी हम दूसरी साइड से भी सेम प्रोसीजर रिपीट करेंगे। सेंटर की तरफ़ से हम स्टार्ट करेंगे, एक्स्ट्रा जो धागे हैं उनको कट कर लेंगे तो सफाई रहती है आपके काम में। तो सेम प्रोसीजर हम दूसरी तरफ़ भी करेंगे इस तरह से। फिनिशिंग के साथ वो कपड़े को हम फोल्ड करेंगे, कोई भी रिंकल नहीं पड़ना चाहिए। इस तरह से हम उस पर भी सिलाई लगा लेंगे, बिल्कुल कोने कोने पे। तो यहाँ पे हम सिलते टाइम एक ध्यान रखना है कि हमने जो दूसरी तरफ़ से लगाया है कॉलर, वो भी सेम होना चाहिए। कितना उधर से बाहर दिख रहा है उतना ही इधर से भी दिखना चाहिए। ऐसे जो तरीका मैं आपको कॉलर लगाने का बता रही हूँ, इस तरीके से आपको कहीं भी नापने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हम कॉलर में नापते हैं, दोनों तरफ़ से सेम होना चाहिए कॉलर, या कई बार आपका कॉलर पूरा नहीं आता है, कम ज़्यादा हो जाता है, तो वो वाली प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल नहीं आएगी। तो ये हमने पूरा करके ये सिलाई, उस सिलाई को डबल करेंगे। पैर पैर की सिलाई छोड़ के हम यहाँ पे एक डबल सिलाई लगाएँगे।
ये बहुत ही इजी है, बहुत जल्दी लग जाएगा, आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। यहाँ पे पक्का कर देंगे उसको। बस इतनी सी बात है और आपका कॉलर जो है रेडी हो गया है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, कितना परफेक्ट और सफाई से लगा है। अंदर से भी देख लीजिए, बहुत फिनिशिंग के साथ ये कॉलर आपका लग जाएगा। आप भी ट्राई कीजिए घर में और मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपने जो कॉलर लगाया वो कैसा लगा। आपको बहुत इजी लगेगा, बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी कॉलर लगाने में। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.